हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे और आपके अपने YouTube channel digital help Hindi में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि फेसबुक से हम लोग वीडियो को कैसे डाउनलोड करेंगे ताकि हम अपने अगर किसी भी फ्रेंड के पास अगर भेजना चाहें वीडियो को तो डायरेक्ट वीडियो भेज सकते हैं। दोस्तों फेसबुक पे भी शेयर का ऑप्शन होता है, लेकिन हम लोग अगर शेयर पे क्लिक करके किसी को वीडियो भेजते हैं तो वो हमारा सिर्फ लिंक जाता है और उसको वो जब भी लिंक पे क्लिक करेगा तो वो जो वीडियो है वो फेसबुक में रीडायरेक्ट करेगा और वहाँ से शो होगा। तो हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं कि कैसे हम लोग ऑफलाइन में उसको डाउनलोड कर सकते हैं, वीडियो को अपने गैलरी में रख सकते हैं डाउनलोड करके। क्योंकि दोस्तों जब भी आप फेसबुक ओपन करते हैं, कोई सा भी वीडियो आप देखते हैं फेसबुक पे, तो वहाँ पे आपको लाइक, कमेंट एंड शेयर का ऑप्शन आता है। शेयर पे जब आप क्लिक करते हैं तो आपको बहुत सारे ऑप्शन आते हैं, लेकिन डाउनलोड या सेव करने का कहीं ऑप्शन नहीं आता है। सेव करने का ऑप्शन भी आता है तो वो आपके फेसबुक में ही सेव होता है, आपके गैलरी में सेव नहीं होता है। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैसे हम लोग फेसबुक के वीडियो को गैलरी में सेव कर सकते हैं या फिर अपने किसी फ्रेंड के पास डाउनलोड करके भेज सकते हैं। तो ज़्यादा देर न करते हुए चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे चैनल की जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। दोस्तों चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों सिंपली हम आ जाते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर और यहाँ पे आपको दिखाने वाले हैं कि कैसे हम लोग फेसबुक के वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको सिंपली फेसबुक पे आ जाना है और यहाँ पे आने के बाद बहुत सारी यहाँ पे आपको देख सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे वीडियो का सेक्शन दिखेगा, ठीक है। तो इस वीडियो के सेक्शन में आपको आ जाना, मैं थोड़ा सा आवाज़ इसका कम कर दे रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप वीडियो के सेक्शन में आ जाते हैं और वीडियो के सेक्शन में आने के बाद यहाँ से आप कुछ भी डाउनलोड करने के लिए अगर देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे मैंने इस वीडियो पे क्लिक कर दिया और क्लिक करने के बाद यहाँ पे मात्र लाइक, कमेंट और शेयर का ही ऑप्शन आपको दिख रहा है। तो कहीं से भी आपको यहाँ से डाउनलोड करने का वीडियो ऑप्शन नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बाबा बागेश्वर धाम की वीडियो ट्रेंडिंग में चल रही है, तो यही वीडियो मैं आपको अभी डाउनलोड करके दिखाने वाला हूँ। तो सिंपली आप शेयर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से कहीं से भी आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो आपको करना क्या है कि सिंपली यहाँ पे शेयर पे क्लिक जैसे ही आप कर लेंगे तो यहाँ पे आपको एक कॉपी लिंक का ऑप्शन मिलेगा। कॉपी लिंक का ऑप्शन जैसे ही आ गया तो आप सिंपली यहाँ से इसको मिनिमाइज कर लेंगे और मिनिमाइज करने के बाद आप सिंपली आ जाएंगे क्रोम ब्राउजर पे। दोस्तों यहाँ पे क्रोम ब्राउजर दिख रहा है, जैसे ही क्रोम ब्राउजर पे आप आएंगे तो आप यहाँ से सर्च करेंगे F B D A W N. जैसे ही ये लिखकर और सर्च पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने पहला ही वेबसाइट यहाँ पे खुलकर आ जाएगा। तो F B down dot net पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पेस्ट करने का ऑप्शन आएगा। तो सिंपली इस पर आप थोड़ा देर क्लिक करे हुए रहिएगा तो यहाँ पे पेस्ट का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर क्लिक कीजिएगा और क्लिक करने के बाद यहाँ से डाउनलोड का आपको ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको दो क्वालिटी में डाउनलोड करने के लिए बोला जा रहा है, एक नॉर्मल क्वालिटी, एक एचडी क्वालिटी। तो मैं एचडी में डाउनलोड करने वाला हूँ, तो एचडी पे जैसे ही मैं क्लिक किया हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड होना मेरा स्टार्ट हो चुका है। और तो कभी-कभी आपको ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे ऐड आ जाए, तो ऐड को यहाँ पे आप क्लिक करके उसको क्लोज कर देंगे। जैसे ही आप क्लोज करेंगे तो आपका डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो भी हमारा डाउनलोड हो चुका है और आप ऐसे ही आ, किसी भी वीडियो को सेव करके रख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।